अरे चाचा जी आप कौन से विशय के बारे में आलोशना कर रहे हैं कि सभी गरम कड़ाई में पॉपकॉन की तरह उचल रहे हैं यह क्या लगता है तुमने कुछ भी नहीं सुना है क्या लाश वहीं तो क्या हुआ चाचा जी मेरे ससुराल में एक समारो था मैं वहीं पर गया था समारो में शामिल होने इसलिए तो अच्छा अरे हमारे हरी प्रिशाद के घर डखैत आये थे समझे बिचारी का सब कुछ लेकर चले गए यह घटना ठीक दो दिन पहले की है उसने अपने घर में अपनी बेटी दमाद को देने के लिए सोने की गहने रखे हुए थे मैंने सुना रुपे पैसे भी थे सब सब कुछ लेकर चले गए और जाने से पहले हरी प्रिशाद को बहुत मारा भी है बहुत यह काली डखैत है सभी उसका नाम सुनते ही धर धर कांपने लगते हैं भाई यह तो बड़ी चिंता वाली बात है चाचा जी कैलाश काली डखैत और उसके दल के लोग गाओं में घुसाए हैं समझे अब वो किसके घर में धावा बोलेंगे क्या पता है तुम लोग जल्दी से जाकर घर के अंदर से सामान लेकर आओ मेटी के खुदाई पर जो मेटी का घड़ा मिला है उसे भी लेकर आओ जल्दी जाओ जल्दी लेकर आओ अरजनो खटाल के घर से दुधार उगाई और बकरी लेना बेलकुल भी मत भूलना समझ गए नहीं सर्दार तुम ये सही नहीं कर रहे हो काली पूजा करवाकर बहुत कश्च उठाकर मेने पैसे जमा किये हैं उन्हें उन्हें इस तरह से लेकर मत जाओ तुम तो मा के भक्त होना उनकी पूजा करते होना मा बिलकुल भी ये अन्याय बरदाश्ट नहीं करेंगी उनका विशाप लगेगा तुम्हें उनका विशाप लगेगा याद रखना है है पंडित चूप बिलकुल चूप अगर ज्यादा बोला तो सीधा उठाकर मा के चलनों में तेरी बली चल तो तुम लोगोंने सब सुना ना हाँ चाचा जी ये तो गंभीर बात है वो काली डकेत बहुत ही घातक है चाचा जी उस काली डकेत का डेरा पता है क्या आपको जानते हैं हाँ वो तो बिलकुल सटीक बता नहीं पाऊंगा लेकिन सुना हूँ बाएं तरफ जो घना जंगल है ना उसके पास जो पुराना शमशान है उसके पास एक बहुत ही पुरानी प्राचिनकाली का मंदिर है वहीं पर काली डकेत का डेरा है तुम जाओगे क्या आप भी ना चाचा जी, मैं तो पुलिस के बारे में सोच रहा था छोड़ो पुलिस को, वो लोग क्या करेंगे? पकड़ लेने पर वो लोग अरिष्ट कर सकते हैं न? इससे ज़्यादा पुलिस वाले और कुछ नहीं कर सकते हैं, समझे? काली डगयत अगर अपने बाप दाड़ा के पेशे को आगे बढ़ाता, तो फिर वो नाम भी कमाता और हमें जरा शान्ती भी मिलती वो क्या है चाचा जी? काली डगयत को बहुत स्वादिष्ट खाना बनाना आता है, उसके बाप दाड़ा भारत के प्रसिद रसोईया थे, समझे? काली उस रास्ते पर नहीं गया, लेकिन प्रत्यक शनिवार मंगलवार को वो मा की पुझा करता है, और अपने हातों से मा का सारा प्रशाद पकाता है, समझे? मैंने सुना है, उसके हातों का बना खाना जो भी खाता है, वो उंगली चाच चाच कर खाता है, क्या सच में चाचा जी? सच में, उसके दादा नवाब वाजी दली खान के प्रमुक रसोईया थे, हाँ, उनके हातों के बने खाने के अलावा, नवाब किसी और का बना खाना चकते भी नहीं थे, हाँ, सब सुनी हुई बाते हैं, पता नहीं सच है या जूट, लेकिन काली इसी मामले में अपने बा दकेत, खाना बना कर हमें खिलाने तो नहीं आएगा ना, आएगा दकेती करने, इसके हाथों कैसे बचा जाए, बस यही सोच रहा हूँ मैं, अच्छा क्यलाश, तुम तो बहुत होश्यार हो, हाँ, देखो न, शायद तुम कुछ कर पाओ, कुछ तो कर सकते हो, क्या के रहे है चाचा जी, कहां काली, डकेत, और कहां मैं, मैं कैसे उन लोगों का सामना करूंगा, सही कहा, सही कहा, उपर वाले का ही सहरा है, जए मा काली मैं बेकार में क्यों डर रहा हूँ, मैंने तो कोई और भेजधारन कर रखा है, काली डकेत क्या, उसके बाप तादा भी मुझे पैचान नहीं पाएंगे, सर पर जटा, नंबी दाड़ी और मुच, लाल कपने, ललाट पर तिलक, रुद्राक्ष की माला, वा, मैंने बहुत ह शांदार भेजधारन किया है, अहा, बाबा, खाने की खुश्बू, मेरा मन खुश कर रही है, नहीं, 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 अब और देरी नहीं करनी चाहिए, काली के डेरे में अब घुशना ही पड़ेगा, जै मा, काली, जै मा, जै मा, जै मा, काली, मा, आपका भक्त आ गया, कौन हो मैं मैं मा का भक्त हूँ मा तुम्हारी पूजा से खुश है इस लिए मुझे तुम्हारे पास भीजा है हाहा हांทำ लोगों की पूजा से मां बहुत ज्यादा मुग रहा है सच कह रहा। वाबा आएए बाबा हाई ये आसनद पर बैठी यह हमारा परमसोभाग्य है बाबा, जैमा, जैमा, जैमा काली, जैमा सुनो, तुम लोग पहले मेरे खाने की व्यवस्ता करो बहुत भूग लगी है, बहुत धूर से चल कर आ रहा हूँ, कैलाश से आया हूँ चलो चलो चलो, तुम लोग जल्दी खाना तयार करो सुनो, तुम लोग जल्द से जल्द बाबा के खाने की व्यवस्ता करो जाओ, जल्दी जाओ, जल्दी करो, जल्दी बाबा, आप कौन है? मैं, मैं तो काल भैराओ हूँ, काल भैराओ काल भैराओ सुनो ये प्रसाद मा ने ही ग्रहेड किया है इससे तुम लोगों को पुन्य मिलेगा बहुत स्वादिष्ट खाना बना है मा बहुत संतुष्ट है तुमसे बाबा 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 आप मुझे आश्रिवाद तो देंगे ना बाबा हाँ बेटा हाँ जरूर आश्रिवाद दूँगा लेकिन उसके लिए मुझे कुछ सामान चाहिए बेटा इन सबसे क्या करेंगे बाबा सुनो बड़ी बड़ी बोरियां लंबी मजबूत रस्ती और मुकदर जिससे तुम लोग व्यायाम करते हो वो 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 चो कोने में रखा ह यह सारा सामान ले आओ जल्दी करो इन सबसे क्या करेंगे बाबा बेटा इन सभी चीजों से ही तुम लोगों को आशिरवाद दूंगा इसे क्या कहते हैं इसे कहते हैं हरिंग भरंग बंधन आशिरवाद शक्ति शाली इंसानों के लिए शक्ति आशिरवाद इससे तुम ल काली तुम डखेतों के सरदार हो इसलिए आओ आओ तुमसे हरिंग भ्रिंग बंधन आशिरवात देने का काम शुरू करता हूँ चलो आजाओ और आकर इस बोरी के अंदर घुश जाओ हाँ बाबा आ रहा हूँ बाबा आ रहा हूँ आओ अब तुम लोग भी एक एक करके आजाओ मैं तुम लोगों को भी हरिंग भ्रिंग बंधन आशिरवात देता हूँ ओम फूस फटास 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 अच्छे से हरिंग ब्रिंग बंधन बान दिया ना सुबह से पहले इंकी आखे खुलेंगी ऐसा तो लगता ही नहीं है चलो जाता हो जाता हो अब अपना बाकी काम भी निप्टाता हूं अलग में ना कीज़ेत् hergend ह्युकंशक कर मार्ण में असानी दर्थ हरा है यहा इतने सारे और कहां काली डेकर और वो सभी इसके साथ ही है सुनो सभी लोग को घेर कर रखो पुलीस जब तक नहीं आजाती तब तक घेर कर रखो हां लेकिन इन सब की हालत ऐसी किसने घर्दी कौन हो सकता है कौन कौन था? कौन था वो? काल भेर आ झाल झाल